जय सर। दोस्तों, इस चैनल पे आपको मैथ्स और रीजनिंग के लिए वीडियो सिखाया जाता है, तो आप प्लेलिस्ट में मैथ और रीजनिंग के टॉपिक देख सकते हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं आज के इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है दोस्तों। दस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं जो आपके प्रीवियस ईयर में पूछे जाते हैं मैथमेटिक्स के। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, सात सौ पचास रुपये को ए, बी और सी के बीच इस प्रकार बांटा गया है कि ए अनुपाते बी बराबर पाँच अनुपाते दो और बी अनुपाते सी बराबर सात अनुपाते तेरह है, तो ए को कितने रुपए मिले। ये दोस्तों अनुपात वाला क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए, अगर इस टाइप के और भी क्वेश्चन आप चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा, तो और भी क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। चलिए टॉप टेन क्वेश्चन है दोस्तों, सॉल्व करते हैं फटाफट अंदाज में। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या पूछ रहा है, ए अनुपाते बी अनुपाते सी है दोस्तों, ठीक है। अब यहाँ पे क्या दिया हुआ अनुपात में, ए बी और सी के बीच इस प्रकार बांटा। ए अनुपाते बी की वैल्यू कितनी दी गई है, पांच अनुपाते दो दिया गया है। ए अनुपाते बी बराबर पांच अनुपाते दो और बी अनुपाते सी बराबर क्या दिया, सात अनुपाते तेरह। तो यहाँ पर नीचे लिख लेंगे सात अनुपाते तेरह दिया हो बी और सी का, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, बहुत ही सिंपल और आसान ट्रिक है, फोर जी स्पीड की ट्रिक बताएंगे दोस्तों, ठीक है। फोर जी स्पीड की ट्रिक से सॉल्व करेंगे। अब यहाँ पे देखिए ये तेरह दिया हुआ है ना, तेरह का मल्टीप्लाई दो से कर दिए, कितना हो गया, छब्बीस आ गया, ये अनुपात आ गया। सात का मल्टीप्लाई दो से कर देंगे, सात दूनी चौदह आ जाएगा। अनुपात में पांच बचाना, पांच का सात से कर देंगे, पांच सते पैंतीस आ जाएगा। तो ए अनुपात बी अनुपात सी का रेशियो क्या आ गया, पैंतीस, चौदह और छब्बीस आ गया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इन तीनों को प्लस कर लीजिए, इन तीनों को प्लस करेंगे, पैंतीस, चौदह और छब्बीस, तीनों को प्लस कर लिए, छः चार दस पाँच पंद्रह, तीन दो पाँच एक छः एक सात, यानी कि तीनों का कितना आता है, पचहत्तर आता है, ठीक है। तीनों का रेशियो पचहत्तर आ रहा है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में कहते हैं सात सौ पचास रुपए को बांटा जा रहा है। सात सौ पचास रुपए का अगर हम एक रेशियो निकालें, सात सौ पचास रुपए का अगर हम एक रेशियो निकालें तो हमारा टोटल अनुपात जुड़कर पचहत्तर आता है। अगर हम पचहत्तर में से मल्टीप्लाई कर देंगे, पचहत्तर में से भाग दे देंगे, कैसे भाग दे देंगे, पचहत्तर में सात सौ पचास का भाग दे देंगे, पचहत्तर पचहत्तर कट जाएगा, बचे क्या आपको टेन, यानी कि दस बचेगा, ठीक है, दस बचेगा। आपका क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि ए को कितने रुपए मिले, तो ए का यहाँ पे कितना अनुपात आ रहा है, ए का हिस्सा पैंतीस है, एक का हिस्सा पैंतीस है और एक का हिस्सा कितना है, दस है, यानी कि दस गुना पैंतीसवां, एक हिस्सा की वैल्यू दस है तो पैंतीस हिस्से की वैल्यू कितनी आएगी, पैंतीस बटे पैंतीस का मल्टीप्लाई दस से कर दीजिए तो कितना हो जाएगा दोस्तों, तीन सौ पचास हो जाएगा। तो आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा दोस्तों। अगर इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएगा तो आप फटाफट सॉल्व कर लेंगे दोस्तों। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन।
दोस्तों ये क्वेश्चन देखिए, ये भी क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछा गया था कि 60 किलोमीटर प्रति की चाल से चल रही एक कार को 200 मीटर दूरी तय करने में कितना समय लगेगा। बहुत ही सिंपल है दोस्तों, सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन इसे क्वेश्चन में सॉल्व करने का आपको प्रॉब्लम आती है। सर्वप्रथम करना 60 किलोमीटर प्रति आवर्स की चल रही एक कार 200 मीटर, यहाँ पे किलोमीटर हावर्स दिया, यहाँ पर क्या है दोनों कार की दूरी क्या मीटर में दी हुई है। तो सर्वप्रथम करेंगे क्या, 60 का मल्टीप्लाई पाँच बटे अठारह से कर देंगे, क्योंकि यहाँ से किलोमीटर से मीटर में चेंज हो रहा था, पाँच बटे अठारह कर देंगे। ठीक है दोस्तों, बराबर कितना दिया हुआ है 200 मीटर बटे समय, समय कितना हो जाएगा आपका टी समय हो जाएगा, क्योंकि समय यहाँ पे नहीं दिया हुआ है। ठीक है, इसे आप सॉल्व कर लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। सॉल्व करिए, ये जीरो से ये जीरो कट जाएगा आपका, कट जाएगा ना, बिल्कुल कट जाएगा। तो आपकी वैल्यू क्या आ गई, पाँच से इससे भी काट दिए, पाँच चौको बीस, चार आ गया, यहाँ पे चार बचा। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे टी की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ पे आपका बचा क्या छह बटे अठारह बराबर कितना है फोर बटे टी, तो कितना हो जाएगा छः सिक्स टी, यानी कि छः टी बराबर हो जाएगा अठारह मल्टीप्लाई फोर। ठीक है, तो टी बराबर क्या आ जाएगा, टी बराबर आ जाएगा अठारह मल्टीप्लाई फोर बपान सिक्स आ जाएगा, छः कम एक, छः त्रिक अठारह, चार तीन कितना हो जाएगा, टी की वैल्यू आ जाएगी बारह, चार का गुणा मल्टीप्लाई तीस से कर देंगे, चार तीन बारह आ गया दोस्तों। ठीक है, बारह आ गया, टी आके यहाँ पे बारह आ गया, लेकिन यहाँ पे क्या दोस्तों आपका जो ये बारह आया ये सेकंड में आया है, क्योंकि हम समय हमेशा सेकंड में रखते हैं। ये जो आपको ट्रिक बता रहे हैं, इस अगर समय और स्पीड्स के और भी क्वेश्चन के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा, तो वहां से देख लीजिएगा, आपको फुल कंसेप्ट में बताया गया तो आप समझ जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये समय आपका 12 सेकंड में है, लेकिन यहाँ पे दोस्तों मिनट में दिया हुआ है, लेकिन ऑप्शन में आपका मिनट में दिया हुआ है, तो क्या करेंगे, मिनट में दिया हुआ क्या करेंगे, बारह बटे साठ कर लेंगे, बारह बटे साठ, क्योंकि एक साठ सेकंड बराबर एक मिनट होता है, इसलिए बारह बटे साठ कर लेंगे। अब इसे काट दीजिए, बारह एक कम बारह, बारह पंचे साठ, यानी कि वैल्यू क्या आ गई, वैल्यू आ गई एक बटे पाँच, एक बटे पाँच मिनट में आ गई दोस्तों, ये आपकी मिनट में आ गई है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा दोस्तों। उम्मीद करता हूँ दोस्तों क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। दोस्तों ये भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, पांच से विभाजित होने वाले तीन अंकों की संख्याएं क्या है। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इनको आपको टाइम लिमिट में करना होता है, क्योंकि सौ क्वेश्चन होते हैं, सौ मिनट टाइम होता है, तो टाइम शॉर्टेज है, इसलिए आपको ट्रिक के माध्यम से बता रहे हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए पांच से विभाजित होने तीन अंकों की कितनी संख्याएं हैं। अब यहाँ पे तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या कितनी होती है, नौ सौ निन्यानवे होती है, इसे हम पांच से विभाजित कर देंगे तो यहाँ पे हमें टोटल क्या आएगा, एक सौ निन्यानवे। पांच से काटेंगे, पांच एक कम पांच आएगा, चार बचेगा, पाँच नौ पैंतालीस, फिर बचेगा पाँच नौ पैंतालीस, यानी कि लगभग एक सौ निन्यानवे, यानी कि एक से लेकर एक सौ निन्यानवे तक की पांच से विभाजित होने वाली संख्या की कितनी है, एक सौ निन्यानवे संख्या होगी। लेकिन ये दोस्तों एक से क्या है, नौ सौ निन्यानवे तक के लिए है। ठीक है, एक से नौ सौ निन्यानवे तक में कितनी आएगी, पाँच से विभाजित होने वाली संख्या अंकों की क्या है, एक सौ निन्यानवे है, ठीक है। लेकिन हमें क्या निकालना है, लेकिन हमें यहाँ पर कितना निकालना है, अगर हम दोस्तों यहाँ पे एक से लेकर नौ से निन्यानवे के बीच की यहाँ पर हम माइनस कर लें एक से कितना सौ तक के बीच की संख्या, एक से यानी कि पाँच से विभाजित होने वाली संख्या एक से नौ सौ निन्यानवे में माइनस कर लेंगे एक से सौ तक की, जिसमें पाँच से संख्या विभाजित होगी, लेकिन यहाँ पे तीन अंकों की संख्या होनी चाहिए, ये भी ध्यान देना है, ठीक है दोस्तों। सौ तक के लिए सौ में अगर हम पाँच का मल्टीप्लाई, यानी सौ तक के लिए पांच अंकों पाँच से विभाजित होने वाली संख्या कितनी हो जाएगी, यहाँ पर बीस आ जाएगी, पाँच से काटेंगे सौ को बीस आ जाएगी, बीस का आ जाएगी ना, ठीक है। लेकिन पाँच से बीस आ जाएगी, लेकिन यहाँ पे बीस नहीं है दोस्तों, क्योंकि तीन अंकों निन्यानवे तक का देखेंगे, क्योंकि आपका हंड्रेड तो तीन अंक का हो जाता है, ठीक है, हंड्रेड आपका तीन अंक का हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम निन्यानवे को पाँच से विभाजित करेंगे तो आपका उन्नीस आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक से सौ तक के लिए उन्नीस आ गया, एक से निन्यानवे तक के लिए नौ सौ निन्यानवे के लिए एक सौ एक सौ निन्यानवे आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे एक सौ निन्यानवे माइनस उन्नीस माइनस कर देना, एक सौ निन्यानवे में उन्नीस माइनस कर देंगे बराबर वन एट्टी आ जाएगा, ये आपका आंसर होगा दोस्तों, वन एट्टी आ जाएगा। और भी आपको फुल कंसेप्ट में जाना तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगा, समझ जाएंगे दोस्तों, समझ गए ना। तीन सौ निन्यानवे को पाँच से विभाजित कर देंगे, लेकिन तीन अंकों की संख्या जो है एक से लेकर नौ सौ निन्यानवे तक के लिए कितनी हो रही है, एक सौ निन्यानवे संख्याएं होंगी तीन अंकों की जो पाँच से विभाजित होंगी। और यहाँ पर एक से निन्यानवे और यहाँ पे सौ तक के लिए निकाल लेंगे, ठीक है दोस्तों, सौ तक के लिए निकाल लेंगे तो सौ में पाँच का डिवाइड करें बीस आएगा, लेकिन हमें निन्यानवे का चाहिए, निन्यानवे बटे पाँच करें तो उन्नीस संख्याएं ऐसी होंगी जो आपकी तीन अंकों की जो पाँच से विभाजित हो जाएंगी, ठीक है। तो आपका यहाँ पे उन्नीस आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि दोस्तों निन्यानवे बटे पाँच में तीन अंकों की संख्या नहीं होगी, इसलिए हम उन्नीस माइनस कर रहे हैं। हमें निकालना क्या है, सौ से लेकर कितने निकालना है, नौ सौ निन्यानवे तक, सौ से लेकर नौ सौ निन्यानवे तक हमें निकालना है। इसलिए दोस्तों सौ से लेकर नौ सौ निन्यानवे तक की वैल्यू तीन अंकों की होगी, इसलिए हम यहाँ पे निन्यानवे बटे पाँच का माइनस कर दें यहाँ पर, ठीक है। तो एक सौ अस्सी आपका आंसर आ जाएगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन दोस्तों, यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि बहुत ही सिंपल है, सात सौ तिरालीस का मल्टीप्लाई ट्रिपल नाइन का मान कितना होगा। दोस्तों आप पढ़ते हैं एग्जाम में इसका मल्टीप्लाई करने लगते हैं, लेकिन मल्टीप्लाई करने में आपका दो से तीन मिनट समय चला जाएगा। हम आपको शॉर्टेड ट्रिक बता रहे हैं कैसे इसे मल्टीप्लाई करके आसानी से इसे सॉल्व कर सकते हैं। देखिए मल्टीप्लाई दिया हुआ है तो आपको मल्टीप्लाई नहीं करना है, सात सौ तिरालीस डायरेक्टली लिखिए, ठीक है। इसे नौ सौ निन्यानवे को क्या लिख सकते हैं, एक हजार माइनस एक लिख सकते हैं। अब आप मल्टीप्लाई करना आसान हो जाएगा, कैसे, सात सौ तिरालीस एक दो तीन जीरो लिख लीजिए, माइनस सात सौ तिरालीस कर दीजिए, ठीक है। अब माइनस तो करना आता होगा दोस्तों, ठीक है, इतना तो आप कर सकते हैं, लेकिन हम आपको करके बताए दे रहे हैं, ठीक है। सात सौ तिरालीस यहाँ पे माइनस कर लेंगे तो आपकी वैल्यू कितने जाएगी, दस में तीन सात आ जाएगी, ठीक है, नौ में चार आ जाएगी, पाँच आ जाएगी, ठीक है।
और यहाँ पे आपका नौ में सात गया दो आ जाएगा, यहाँ पर दो आ जाएगा, ये चार हो गया सात, यानी चौहत्तर बाईस संतावन, चौहत्तर बाईस संतावन आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आपको मल्टीप्लाई नहीं करना है, ये आपको ट्रिक यूज करना है, बहुत ही आसान ट्रिक है। आप देखेंगे अगला क्वेश्चन। दोस्तों ये क्वेश्चन देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पिता और पुत्र की वर्तमान आयु का अनुपात नौ अनुपात चार है, पांच साल बाद उनकी आयु का योग पचहत्तर वर्ष होगा, पिता की वर्तमान आयु क्या होगी? ये एज कंसेप्ट है दोस्तों, आपका फुल डिटेल में आपका फुल कंसेप्ट डिस्कशन में दे दिया जाएगा, तो वहां पर देख सकते हैं पिता और पुत्र की वर्तमान आयु। यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पे देखिए क्या दिया है, पिता हो गया, ये पिता अनुपाते पुत्र हो गया, ठीक है दोस्तों, पिता अनुपाते पुत्र की आयु वर्तमान में कितना दिया हुआ है, नौ अनुपाते चार दिया हुआ है। वर्तमान यानी कि आज की आयु इनकी क्या है, अनुपात नौ अनुपाते चार है, लेकिन क्या दिया हुआ है, पांच साल बाद उनकी आयु का योग पचहत्तर वर्ष होगा। पांच साल पहले क्या है दोस्तों, पांच साल पहले, पांच साल पहले इनका कितना था, पचहत्तर था दोनों का योग, ठीक है। तो पांच साल पहले पचहत्तर था, इसमें पांच का माइनस पुत्र का होगा, पांच का माइनस पिता कर देंगे यानी पैंसठ, यानी कि आज के आयु का दोनों का योग कितना हो जाएगा, पैंसठ हो जाएगा, क्योंकि पांच साल पहले की बात की है तो पांच साल बाद पिता की भी आयु में इसमें माइनस होगी क्योंकि दोनों का योग है, और यहाँ पर पुत्र की भी आयु पांच माइनस कर लेंगे, टोटल कितना आएगा, पैंसठ बचा ना, ठीक है, पैंसठ, यानी कि आज की डेट में दोनों का योग का दोनों का योग कितना आयु कितना पैंसठ वर्ष हो गया। लेकिन यहाँ पर रेशियो में देखिए, रेशियो में कितना आ रहा है टोटल, रेशियो में टोटल तेरह आ रहा है, यहाँ पे पैंसठ दिया हुआ है। तो आपको करना क्या है दोस्तों, पैंसठ बटे तेरह कर लीजिए और पूछा किसका, पिता की वर्तमान आयु, पिता की वर्तमान आयु का अनुपात कितना नौ है, नौ का मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। कैसे, ठीक है, तो आपका पैंसठ बटे तेरह मल्टीप्लाई नौ कर, मल्टीप्लाई यहाँ पर तेरह आएगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे तेरह आ रहा है तीनों का योग, तो तेरह कम तेरह, तेरह पच्चीस पैंसठ, पाँच का मल्टीप्लाई नौ से करेंगे कितना जाएगा, फोर्टी फाइव, यानी कि पैंतालीस वर्ष, यानी कि पिता की वर्तमान आयु कितनी हो जाएगी, पैंतालीस वर्ष। और अगर यहाँ पर पुत्र की भी आयु पूछा जा रहा है, पुत्र की भी आयु पूछा जा रहा है, तो आप पुत्र की भी आप क्या करेंगे, ये आपका पैंसठ में से पैंतालीस माइनस कर दीजिए, आपकी पुत्र की भी आयु निकल आएगी। उम्मीद करूं दोस्तों क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। ये देखिए दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन आपको प्रॉब्लम आती है। चलिए इसे सॉल्व करते हैं। कितने रुपए का बीस प्रतिशत चार सौ रुपए के बराबर होगा, कितने रुपए का बीस प्रतिशत चार सौ रुपए के बराबर होगा। यहाँ पे क्वेश्चन क्या कह रहा है, बीस प्रतिशत जो है वो चार सौ के बराबर है, लेकिन कितने रुपए का। अगर मान लीजिए हंड्रेड प्रतिशत यहाँ पर कितना हो जाएगा, पाँच का मल्टीप्लाई कर दें कितना हो जाएगा, हंड्रेड प्रतिशत हो जाएगा। यहाँ पे भी पाँच का मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है, हंड्रेड प्रतिशत हो जाएगा। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, हंड्रेड प्रतिशत हो जाएगा ना। यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे चार पंचे बीस, यानी कि दो हजार, ये आपका आंसर आ गया। ठीक है दोस्तों, अगर समझ में नहीं आ गया अब एक ट्रिक से बता रहे हैं। माना कि एक्स रुपए में बीस प्रतिशत का चार सौ रुपए के बराबर है, माना कि एक्स रुपए में बीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत यानी कि बीस बटे सौ बराबर कितने हैं, चार सौ के बराबर दिया हुआ है ना, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये जीरो से जीरो कट गया, एक्स बराबर क्या आ जाएगा, चार सौ ये दिया हुआ है, दस आपका ऊपर पहुंच जाएगा, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी दोस्तों, एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ पर देखिए एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, चार हजार आ जाएगी, ठीक है, चार हजार आएगी। लेकिन अभी आपका दो बटे यहाँ पर दो भी था, बटे में दो आ जाएगा क्योंकि ऊपर दो है, ठीक है। दो एक्स बराबर इतना दिया हुआ है, चार सौ गुणे मल्टीप्लाई, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, चार हजार बटे दो, यानी कि दो हजार इसमें भी आ गया। समझ में आ गया होगा दोस्तों, दो हजार आ गया, ठीक है। एक्स की ए, माना कि एक्स रुपए बीस प्रतिशत सौ के चार सौ के बराबर है, तो ये टू एक्स बराबर कितना आएगा, चार सौ बटे चार सौ मल्टीप्लाई दस हो जाएगा, एक्स बराबर कितना आएगा, चार हजार बटे दो, यानी कि दो हजार। आपका आंसर ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, बारह आदमियों द्वारा किसी कार्य को नौ दिन में पूरा किया जाता है, छह दिन कार्य करने के बाद उनके साथ छह आदमी और जुड़ जाते हैं, अब कार्य पूरा होने में कितने दिन लगेंगे। इसका दोस्तों फुल कंसेप्ट आपको डिस्कशन में दे जाएगा, तो फुल कंसेप्ट आपको देख सकते हैं। ये आपके टॉप क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर के। चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना। क्वेश्चन क्या कह रहा है, बारह आदमियों द्वारा किसी कार्य को नौ दिन में करते हैं, बारह आदमियों द्वारा किसी कार्य को नौ दिन में करते हैं, ठीक है, नौ दिन में करते हैं, नौ दिन में किया जाता है, ये एक भाग हो गया, ठीक है। इस छह दिन कार्य करने के बाद उनके साथ छह आदमी और जुड़ जाते हैं, यानी कि बारह आदमी जो है छह दिन कार्य करते हैं, लेकिन छह आदमी और जुड़ जाते हैं, कितना हो जाएगा, बारह छह अठारह हो जाएंगे आदमी, बारह छह अठारह हो जाएंगे, यानी कि अठारह एक्स मान लेंगे, बारह छह कितना हो जाएगा, अठारह एक्स आदमी हो जाएंगे, यहाँ पर एक भाग हो जाएगा। यानी कि देखिए पहले काम क्या हो रहा है, बारह आदमी नौ काम कर रहे हैं, ये आपका एक भाग हो गया। दूसरा है कि छह दिन कार्य करने के बाद उनके साथ बारह गुणे छह दिन, यानी कि बारह आदमी छह दिन कार्य करेंगे, लेकिन और छह आदमी और जुड़ जाते हैं, तो बारह छह अठारह आदमी हो जाएंगे, तो अठारह एक्स कर लेंगे एक भाग। अब यहाँ पे करें क्या, आपको तिर्यक मल्टीप्लाई कर लेना है, तिर्यक मल्टीप्लाई करिए, कैसे, बारह गुणे नौ गुणे एक हो जाएगा, बारह गुणे नौ गुणे एक, इसका इससे होगा, इसके इससे होगा, बराबर में क्या कर देंगे, बारह छह बहत्तर, बारह छह बहत्तर प्लस कितना हो जाएगा, अठारह एक्स हो जाएगा, बारह छह बहत्तर प्लस अठारह एक्स हो जाएगा, ठीक है। और ये एक का मल्टीप्लाई एक कर सकते हैं तो अठारह एक्स ही आ जाएगा, ठीक है, एक ही आएगा, कोई भी कर लीजिए। अब यहाँ पर देखिए बारह नंबर कितना होता है, एक सौ आठ हो जाएगा, बहत्तर को इधर कर देंगे माइनस बहत्तर हो जाएगा, बराबर अठारह एक्स आ जाएगा, ठीक है। एक सौ आठ को बहत्तर से करें कितना आ जाएगा, छत्तीस आ जाएगा, बराबर अठारह एक्स दिया हुआ है, तो अठारह कितना होगा, अठारह दूनी छत्तीस होता है, यानी एक्स बराबर दो आ जाएगा। तो अब पूरा कार्य कितने दिनों में लगेंगे, दो दिन और लगेंगे दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। दोस्तों यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि कुछ रुपयों को ए बी और सी में पांच अनुपाते सात अनुपाते छह के अनुपात में बांटा जाता है, यदि बी को सी से पैंतालीस सौ रुपए अधिक प्राप्त होते हैं तो सी को कितने रुपए मिलेंगे। बहुत ही आसान क्वेश्चन है ट्रिक के माध्यम से। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या क्वेश्चन क्या कह रहा है, ए अनुपाते बी अनुपाते सी में कितना दिया हुआ है, पांच अनुपाते सात अनुपाते छह दिया हुआ है, ठीक है।
अब आपके क्वेश्चन में कह रहा बी और सी से पैंतालीस रुपए अधिक है, यानी कि यहाँ पर देखिए सात और छह में एक रेशियो कितना अंतर है, सात और छह में एक का अंतर है ना, लेकिन एक का रेशियो में कितने का यहाँ पे डिफरेंस आ रहा है, पैंतालीस सौ आ रहा है दोस्तों। क्वेश्चन में क्या कह रहा है, पैंतालीस सौ। बी और सी से, सी जो है यदि बी को सी से पैंतालीस रुपए अधिक मिलता है, यानी बी को पैंतालीस, यानी कि एक भाग, इनका अंतर कितना आ गया, एक का एक भाग, और यहाँ पे कितना पैंतालीस सौ रुपए दिया हुआ है। एक भाग का अगर आपका पैंतालीस सौ हो रहा है तो यहाँ पे कितना है, अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, सी को कितने रुपए मिलेंगे, यानी सी में कितना है छह का, तो छह का भाग कितना हो जाएगा पैंतालीस सौ मल्टीप्लाई छह कर लीजिए, यहाँ पर बराबर आ जाएगा जीरो जीरो छह पंचे तीस, छह चौको चौबीस, तीन सत्ताईस आ जाएगा, यानी सत्ताईस हजार यहाँ पे आ जाएगा। सी को कितने रुपए मिलेंगे, सत्ताईस हजार रुपए मिलेंगे। ठीक है, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। दोस्तों यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ए बी प्रीवियस ईयर का पिछले साल ही क्वेश्चन पूछा गया था। ए बी से दोनों साल बड़ा, ए जो है बी से दो साल बड़ा है, जो कि सी की आयु का दुगना भी है। यदि ए बी और सी तीनों की कुल आयु 27 वर्ष है तो ए की आयु कितनी होगी। इसका फुल कंसेप्ट आपका डिस्कशन में दे दिया जाएगी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए प्रीवियस ईयर का, इसलिए हम सोल्यूशन इसका कर रहे हैं। चलिए इसका सोल्यूशन करते हैं। यहाँ पर देखिए ए जो है दोस्तों बी से दो साल बड़ा है, ए जो है बी से दो साल बड़ा, दो साल बड़ा है, यानी कि बी प्लस दो हो गया। ये जो दो साल बड़ा है यानी कि ये बराबर में हो जाएगा, ठीक है, ए बराबर बी प्लस दो आ जाएगा। दूसरा क्या कह रहा है, दूसरा आपके क्वेश्चन में कह रहा है सी की आयु का दुगना भी है, सी का आयु का दुगना यानी कि बी बराबर दो सी हो जाएगा, दोनों बराबर हो जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ए, तो यहाँ पर आपका क्या है, ए बराबर बी प्लस दो दिया है, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि A plus B plus C तीनों का वर्ष योग कितना है, सत्ताईस वर्ष है टोटल, ठीक है, सत्ताईस। एक यहाँ पर वैल्यू क्या है, बी प्लस दो दिया हुआ है, तो यहाँ पर बी प्लस दो कर लेंगे, ठीक है, ए की वैल्यू है, प्लस बी कर लेंगे, सी की वैल्यू यहाँ से निकाले, सी के वैल्यू क्या हो जाएगा दोस्तों, सी की वैल्यू हो जाएगा बी अपान टू बराबर सी, यानी कि सी का क्या वैल्यू आ जाएगा B by two, B by two कर लेंगे बराबर सत्ताईस कर लेंगे। आपका आंसर आ गया दोस्तों, फटाफट आ गया। बी और बी कितना हो जाएगा, बी और बी कितना हो जाएगा, दो बी हो जाएगा, दो बी प्लस दो प्लस बी बाई टू बराबर सत्ताईस है। दो का एलसीएम हो जाए कितना होगा, फोर बी हो जाएगा प्लस फोर हो जाएगा प्लस बी हो जाएगा, दो का इधर भी मल्टीप्लाई हो कितना हो जाएगा सत्ताईस दूनी चौवन आ जाएगा। फोर बी ये टोटल आएगा कितना, फाइव बी हो जाएगा, चार उधर कर दीजिए, चौवन में चार का माइनस हो जाएगा कितना आ जाएगा, फिफ्टी आ जाएगा, ठीक है, फिफ्टी आ जाएगा। तो बी बराबर यहाँ पर क्या आ जाएगा दोस्तों, बी बराबर आपका आ जाएगा पचास बटे पांच आ जाएगा, यानी कि बी की वैल्यू क्या आ गई दोस्तों, दस यहाँ पर निकल आई, बी की वैल्यू दस निकल आकर आई है। यहाँ पे क्वेश्चन क्या आ रहा है, ए की आयु कितनी होगी, ए की आयु पूछा है ना, तो ए में क्या है बी प्लस दो है, बी का बराबर दस आया है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ए की वैल्यू पूछा है ना, ए बराबर बी, बी की वैल्यू हमारी दस निकल आई है, दस में दो का प्लस करें कितना आ जाएगा बारह, तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा बारह दोस्तों, ठीक है।
ए की बी की वैल्यू आपके निकल कर दस आई है, दस में या ए बराबर कितना बी प्लस दो है, दस में दो जोड़ देंगे बारह आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो उम्मीद करूं दोस्तों क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि यदि दो व्यक्तियों की आयु का अंतर दो वर्ष है, यदि उनकी आयु का योग 144 के वर्गमूल के बराबर है तो दोनों में बड़े वाले की आयु कितनी होगी। तो दोस्तों आयु वाला कंसेप्ट आपको डिस्कशन में दे दिया जाएगा, जिसमें आपको डिटेल में बताया गया फुल कंसेप्ट और ट्रिक के साथ सारे क्वेश्चन दिए गए हैं। तो चलिए इस क्वेश्चन को, ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन, इसे भी सॉल्व कर लेते हैं। क्या दिया हुआ है, दो व्यक्तियों का आयु का अंतर दो वर्ष है। मान लीजिए कि दो व्यक्ति बी और सी है, इनके आयु का अंतर कितना दिया, दो है, बी माइनस सी बराबर दो हो जाएगा। यदि उनकी आयु का योग 144 के वर्गमूल के बराबर है, यानी कि इन दोनों का आयु 144, 144 का वर्गमूल कितना हो जाएगा दोस्तों, 12 होगा। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, 12 आ जाएगा, ठीक है। सी से सी कट जाएगा, टू बी बराबर कितना आ गया, बारह दो चौदह आ जाएगा, यानी बी बराबर कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा। चौदह में दो का भाग देंगे सात आएगा, बी बराबर कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा। तो दोनों में बड़े वाले की आयु कितनी होगी, बड़े वाले की आयु कितनी हो जाएगी यहाँ पर दोस्तों, सात हो जाएगी, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, सात हो जाएगी। अब यहाँ पे भी देखिए इस टाइप में ऑप्शन से भी आप निकाल सकते हैं। कैसे, देखिए ऑप्शन में कैसे निकाल लेंगे। देखिए दो, दोनों का अंतर यहाँ पे दो व्यक्तियों आयु का अंतर दो वर्ष होना चाहिए, ठीक है, दो वर्ष होना चाहिए। यहाँ पर देखिए जैसे सात दिया हुआ है ना, तो पांच और दो, सात और पांच हो गया ना, सात और पांच होगा, ठीक है। बड़े वाले का सात होगा, छोटे वाले क्योंकि बी में माइनस का सी कर देंगे, सात में से दो कर देंगे तो अपना सी की वैल्यू क्या आ जाएगी, पांच, यानी बड़े वाले का कितना होगी आयु, सात वर्ष, और छोटे वाले आयु की पांच वर्ष हो जाएगी। सात और पांच में डिफरेंस कितने का है दोस्तों, दो का है, ठीक है। <clears throat> सात पांच यहाँ पे जोड़ देंगे दोनों रेशियो बारह हो जाएगा। बारह का वर्गमूल कितना होता है, बारह का वर्ग होता है एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस का वर्गमूल होता है बारह। तो ऐसे भी आप सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। उम्मीद करो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए। अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। अब जय वंदे मातरम दोस्तों, अगले वीडियो में मिलेंगे आपको। ये टॉप क्वेश्चन थे दोस्तों प्रीवियस ईयर के, अगर आपको पसंद आए हों, इसका जो फुल कंसेप्ट है आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा दोस्तों। चलिए।